दोस्तों, अब वो लोग भी UPI पेमेंट का यूज़ कर सकेंगे जिनके पास कोई सेविंग अकाउंट नहीं है, कोई ATM card नहीं है। एक बिल्कुल नई faciltiy शुरू हुई है जिसमें UPI ID या UPI पिन बनाने के लिए किसी बैंक अकाउंट की ज़रूरत नहीं है। नमस्कार दोस्तों, मैं सविता मिश्रा, आप देख रहे हैं चैनल Aapka Paisa. दोस्तों, इससे पहले भी हमने एक वीडियो में आपको बताया था कि कैसे आप बिना ATM card के UPI का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी आपको पेटीएम बैंक में इंस्टेंट सेविंग अकाउंट खुलवाना होता है। लेकिन अब इस नई faciltiy में अकाउंट खुलवाने की ज़रूरत ही नहीं होगी। ICICI bank ने अपनी एक प्रेस रिलीज में इसका ऐलान किया है। आइए चेक करके देखते हैं कि कैसे आप बिना अकाउंट और ATM card के UPI services का use कर सकते हैं।
तो दोस्तों, इसके लिए हमें ICICI bank के Pockets ऐप को डाउनलोड करना है। लीजिए, हमने इस ऐप को इंस्टॉल कर लिया। अब ओपन पर टैप कर देते हैं। ये एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। इस दौरान हमसे ये लोकेशन की परमिशन मांग रहा है। हर फाइनेंशियल ऐप में ये परमिशन मांगते हैं और हमने इसे अलाउ कर दिया। इसके बाद ये फ़ोन कॉल को मैनेज करने की परमिशन मांगता है, हमने इसे भी अलाउ कर दिया। इसके बाद ये हमारी मीडिया एक्सेस का परमिशन मांगता है और उसे भी हमने अलाउ कर दिया। और आखिर में ये एसएमएस को भेजने और पढ़ने की परमिशन मांग रहा है, चलिए इसे भी अलाउ कर देते हैं। हमें पॉकेट यूज़ करने के लिए ये सभी परमिशन देनी ही होगी। अब इसके बाद हमें अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई करना है। Pockets ऐप एक एसएमएस भेजकर जान लेगा कि हम कौन सा मोबाइल नंबर यूज़ कर रहे हैं और इसलिए हमें ये चूज़ करना है कि हम इसके लिए कौन सा सिम यूज़ करना चाहते हैं। हमने दूसरे नंबर का सिम चूज़ कर लिया है और इसके बाद नीचे वेरीफाई पर टैप कर देते हैं। अब इसके बाद वेरिफिकेशन प्रोसेस में थोड़ा समय लग रहा है, शायद एसएमएस भेजने और रीड करने में वक्त लगता है। लीजिए दोस्तों, नंबर वेरीफाई हो गया है और अब उसी नंबर पर एक ओटीपी भेजा गया है। अब अगले स्टेप में हमें वही ओटीपी भरना है। ओटीपी भरने के साथ ही अब हमें अपने बारे में जानकारी देनी है। हमें सबसे पहले अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम भरना है। इसके बाद ईमेल एड्रेस डाल देते हैं, इसे थोड़ा ढक देते हैं। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ बताना है, ये भी हम आपको नहीं दिखाएंगे। इसके बाद हमें आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ के लिए पैन या आधार चूज़ करना है। हमने पैन चूज़ कर लिया है। अब इसके बाद हमें पैन नंबर डालना है। लीजिए, हमने ये भी डाल दिया। अब आखिर में हमें टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है। अब इसे पढ़कर टर्म एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टैप कर देते हैं। लीजिए, अब सबसे नीचे ये जो बटन है क्रिएट your account, उस पर टैप कर देते हैं। अब हमें Pockets में लॉगिन करने के लिए एम पिन सेट करना होगा। इसे हमें याद रखना होगा क्योंकि जब जब हम Pockets खोलेंगे इसकी ज़रूरत पड़ेगी। वैसे फिंगरप्रिंट भी काम करेगा अगर आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट स्कैनर है तो।
लेकिन एम पिन तो सेट करना ही होगा। हमने अपना एम पिन दो बार डालकर कंफर्म पर टैप कर दिया है। इसके साथ ही पॉकेट में हमारा अकाउंट खुल जाएगा और हमारे पास इसका मैसेज भी आ जाएगा। हमें सामने ऐप में welcome message दिख रहा है। ये देखिए, इसमें लिखकर आ रहा है कि हमारा UPI ID बन गया है। इसमें हमारे ही मोबाइल नंबर का यूज़ किया गया है। अब हम प्रोसीड पर टैप कर देते हैं। ये लीजिए, अब हमारे सामने पॉकेट्स का डैशबोर्ड है। इसमें ऊपर पॉकेट्स अकाउंट का नंबर है। दोस्तों, दरअसल ये 16 डिजिट का नंबर पॉकेट्स कार्ड का है, यानी इस दौरान हमारा एक पॉकेट कार्ड बन जाता है। ये बिल्कुल डेबिट कार्ड की तरह है। यहाँ बैलेंस भी दिख रहा है। ये फ़िलहाल ज़ीरो है क्योंकि अभी हमने इसमें पैसे नहीं डाले हैं। डैशबोर्ड में हमें सबसे पहले पेमेंट्स का सेक्शन दिख रहा है। इससे हम किसी कॉन्टैक्ट को पैसे भेज सकते हैं। इसके अलावा किसी दूसरे पॉकेट्स कार्ड में भी पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। स्कैन टू पे का मतलब ये हुआ कि हम क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पैसे भेज सकते हैं। और ये UPI का टैब दिख रहा है। इसके नीचे रिचार्ज एंड बिल पे का सेक्शन है। इसमें mobile recharge, bill payment, fastag recharge और गूगल पे स्टोर के पेमेंट की सर्विसेज दिख रही है। दोस्तों, हमारा इंटरेस्ट है UPI को देखने में। हम ये चेक करते हैं कि क्या हम UPI services का फुल यूज़ कर पाएंगे या नहीं। तो आइए UPI पर टैप कर देते हैं। अब हम UPI के पेज में आ गए हैं। यहाँ हमें पैसा भेजने, पैसा मंगाने और क्यूआर कोड के जरिए पेमेंट करने का ऑप्शन दिख रहा है। इसके अलावा नीचे UPI से जुड़ी कई सर्विसेज के लिंक भी हैं। तो चलिए सबसे पहले ये चेक करते हैं कि क्या हम किसी दूसरे अकाउंट में पैसे भेज सकते हैं। लेकिन दोस्तों, हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा कि हमारे अकाउंट में बैलेंस ज़ीरो है, तो फिर इसके लिए हमें अपने पॉकेट्स के अकाउंट में पैसे डालने होंगे। तो आइए देखते हैं कि पॉकेट्स अकाउंट में पैसे कैसे डालते हैं। और यहाँ हमें ऊपर ही जहाँ हमारा अकाउंट बैलेंस दिख रहा है वहाँ ऐड फंड का लिंक दिख रहा है, इस पर टैप कर देते हैं। अब फंड ऐड करने वाला पेज आ गया है। चलिए हम पहले दस रुपये ऐड करके देखते हैं। ओफो, लेकिन ये कह रहा है कि कम से कम सौ रुपये ऐड करना होगा। तो चलिए अब हम सौ रुपये डाल देते हैं। अब हमारे पास फंड ऐड करने के चार ऑप्शन हैं। पहला ऑप्शन नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड का है। अगर आपके पास कोई बैंक अकाउंट है और आप नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड से इसका पेमेंट करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं। इसमें अगले स्टेप्स में आपको अपने नेट बैंकिंग की लॉगिन करनी होगी, या फिर अगर आप डेबिट कार्ड का यूज़ कर रहे हैं तो उसके डिटेल डालकर एटीएम पिन का यूज़ करना होगा। लेकिन अगर आपके पास ऐसा कोई अकाउंट नहीं है तो फिर ये ऑप्शन आपके लिए नहीं है। दूसरा ऑप्शन है एन ई एफ टी का। इसमें टैप करने पर आपको सिर्फ तरीका बताया जाता है, यानी उसके बाद कोई स्टेप्स नहीं है। इस ऑप्शन का यूज़ करके कोई दूसरा भी आपके अकाउंट में पैसे डाल सकता है और अगर आपके पास अपना अकाउंट है तो आप भी उस अकाउंट से इसमें पैसे डाल सकते हैं।
एनईएफटी से पैसा लेने के लिए आपको अपना 16 डिजिट का अकाउंट नंबर और आईएफएससी बताना होगा। आईएफएससी कोड होगा ICIC zero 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 one zero two two और बैंक का नाम होगा ICICI bank. इन डिटेल का use करके कोई भी आपके खाते में पैसा डाल सकता है। अगला ऑप्शन उन लोगों के लिए है जिनके pockets ऐप में कोई और बैंक अकाउंट भी लिंक है। हमारे साथ ऐसा कुछ नहीं है, इसलिए हम इसे छोड़ देते हैं। चौथे ऑप्शन में कोई भी अपने UPI ऐप का use करके आपके पॉकेट्स अकाउंट में पैसे डाल सकता है। इसके लिए कोई भी UPI ऐप ओपन कर लीजिए और उसमें UPI ID के ज़रिए मनी ट्रांसफ़र का ऑप्शन चूज़ कर लीजिए। जहां UPI ID डालना है उस जगह पर हमें अपनी एक UPI ID डालनी है। ये UPI ID होगी पॉकेट्स डॉट हमारा मोबाइल नंबर एट ICICI. हमने फ़ोन पे अकाउंट खुद खोलकर इस UPI ID को डाल दिया है। आप किसी दूसरे को भी इस प्रोसेस से पैसे डालने को कह सकते हैं। दोस्तों, ये ध्यान रखिए कि आपको पॉकेट्स अकाउंट में किसी न किसी तरीके से पैसा डालना होगा, फिर चाहे वो UPI पेमेंट हो या फिर नेट बैंकिंग। पैसा डालने के बाद अब हमारे पॉकेट्स अकाउंट में सौ रुपये आ गया है। आइए अब किसी को पैसे भेज कर देखते हैं। इसके लिए UPI वाले पेज में जाते हैं और सेंड पर टैप करते हैं। अब हमारे पास पैसे भेजने के दो ऑप्शन हैं। जिसको पैसा भेजना चाहते हैं उसका वीपीए डाल सकते हैं या फिर बैंक अकाउंट भी डाल सकते हैं। हमने एक वीपीए डाल दिया है। उसके बाद वो रुपया डाल देते हैं जिसे हमें ट्रांसफ़र करना है। टेस्ट के लिए हम केवल दस रुपये डाल रहे हैं। दोस्तों, यहाँ देखिए, हम अपने पॉकेट्स अकाउंट का बैलेंस भी चेक कर सकते हैं। अब इसके बाद हम नेक्स्ट पर टैप कर देते हैं। अब कंफर्मेशन पेज आएगा, इसे कंफर्म कर देंगे तो हमसे एम पिन डालने के लिए कहा जाएगा और हमने ये एम पिन डाल दिया है। अरे, ये तो कोई मैसेज आ गया है। ये मैसेज कह रहा है कि हम पैसा ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं क्योंकि KYC नहीं हुई है। यानी दोस्तों, KYC के बाद ही हम किसी को पैसे भेज सकते हैं। ये तो अकाउंट खुलवाने जैसा ही हो गया। आइए देख लेते हैं कि बिना KYC के हम क्या-क्या कर सकते हैं। इसमें एक रिक्वेस्ट का भी ऑप्शन है। इसका use करके हम किसी और से पैसे मांग सकते हैं, तो इसका भी use करके देखते हैं। अब इस पेज में हमें उस आदमी का वीपीए यानी UPI डालना होगा जिससे हमें पैसे मंगाने हैं। लीजिए, हमने उसका वीपीए डाल दिया और अमाउंट डालकर नेक्स्ट पर टैप कर दिया। ये कंफर्मेशन पेज आ गया, इसे कंफर्म कर देते हैं और लीजिए अब हमारी रिक्वेस्ट उस आदमी के पास पहुंच गई। जब वो अपना UPI ऐप खोलेगा तो उसके सामने पेंडिंग रिक्वेस्ट होगा। वो अपना UPI पिन डालकर जब इस रिक्वेस्ट को अप्रूव करेगा तो आपके पॉकेट अकाउंट में पैसे आ जाएंगे। और ये देखिए, हमारे खाते में दस रुपये आ भी गए। यानी बिना KYC के आप अपने अकाउंट में पैसे मंगवा सकते हैं, बस भेजने में ही दिक्कत है।
दोस्तों, हमने क्यूआर कोड स्कैन करके भी पेमेंट करने की कोशिश की तो वहाँ भी KYC कराने वाला मैसेज आ गया। मतलब साफ है कि बिना KYC कराए हम UPI पेमेंट नहीं कर सकते हैं। तो फिर क्या कर सकते हैं? आइए और सर्विसेज भी चेक कर लेते हैं। आइए रिचार्ज करके देखते हैं। इसमें हमें उस मोबाइल का नंबर डालना है जिस पर हम रिचार्ज करना चाहते हैं। इसके बाद हम अमाउंट ऑपरेटर और सर्कल चूज़ करके सबमिट कर देते हैं और उसके बाद ये सक्सेसफुल हो गया, यानी हम बिना KYC के रिचार्ज कर सकते हैं। इसी तरह हमने bill payment fastag recharge करके भी देखा तो वो सभी सक्सेसफुल रहे। मतलब साफ है कि आप बिना KYC के किसी अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं, फिर चाहे वो आपका फ्रेंड हो या merchant. लेकिन उसके अलावा यहाँ लिस्टेड सर्विसेज का आप use कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, UPI पेमेंट का तब तक कोई मतलब नहीं है जब तक कि आप उससे merchant और अकाउंट में पैसे भेज नहीं सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं कि KYC की प्रक्रिया कितनी आसान या मुश्किल है। हम डैशबोर्ड में KYC पर टैप कर देते हैं। अब हमें पैन डालने के लिए कहा जा रहा है। हमने अपना पैन नंबर डाल दिया, ये तुरंत वेरीफाई हो गया। अब हमें ये बताना है कि क्या हमारा करंट एड्रेस वही है जो आधार में पड़ा है। हमने यस करके प्रोसीड पर टैप कर दिया। अब हमें अपना आधार नंबर डालना है, वो हमने डाल दिया और इसके साथ ही टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके प्रोसीड पर टैप कर दिया। लीजिए, एक और पेज आ गया। इसमें अब हमें KYC के लिए अपॉइंटमेंट का डेट और टाइम सेट करना है। हम जो भी तारीख और टाइम देंगे उस वक्त ICICI bank का रिप्रेजेंटेटिव हमारे घर आकर KYC कर लेगा।
दोस्तों, फिलहाल तो कोविड चल रहा है, इसलिए हमने इस प्रोसेस को यहीं छोड़ दिया। लेकिन अब हम लोग ये जान गए हैं कि ICICI bank pockets की नई सर्विस कितने काम की है। दोस्तों, हमें इस सर्विस से ढेर सारी उम्मीदें थी। लगा था कि बिना ATM card और बिना अकाउंट वाले लोगों के लिए भी UPI अवेलेबल हो गया है, लेकिन फुल सर्विस नहीं मिल रही है। फुल UPI सर्विस के लिए KYC कराना ही पड़ेगा, यानी ये प्रोसेस भी बैंक अकाउंट खुलवाने जैसा ही हो गया है और इसलिए ये faciltiy उतने काम की नहीं लग रही है। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।